बेसिकली ये पता होना चाहिए कहाँ पे आपको एनसीईआरटी पढ़ना है, कहाँ पे आपको कुछ और चीज़ पढ़ना है, कहाँ पे आपको थोड़ा डेप्थ में जाके पढ़ना है। फिजिक्स में भी मान लो कौन से टॉपिक में से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, कहाँ से थ्योरेटिकल क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। Hey everyone, this is Soyeb Aftab और आज के इस वीडियो में मैं ये डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या ऐसे रीजंस रहे, क्या पॉसिबल और क्या प्रोबेबल ऐसे रीजंस रहे जिसकी वजह से शायद मेरा जो है NEET 2020 में ऑल इंडिया रैंक वन आया था। तो मेरे से बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि यार आपने ऐसा क्या डिफरेंट किया या आपने ऐसा क्या अलग चीज़ें किया, क्या चीज़ें आपने अलग तरीके से किया जिसकी वजह से शायद आपका ऑल इंडिया रैंक वन आया। तो यार मैं बता रहा हूँ कि मैंने वैसे तो बहुत सी चीज़ें जो हमें नॉर्मली करना चाहिए, नॉर्मली हमें कोचिंग जाना होता है, पढ़ाई करनी होती है, वो सब चीज़ें तो की, नॉर्मल स्ट्रेटजीज बिल्ड करना कि कैसे पढ़ना है, कैसे क्या करना है, ये सब चीज़ें तो मैं भी करता था। बट इसके अलावा I think एक बहुत बड़ा और एक बहुत मेजर जो कुछ कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स थे वो मैंने आज लिस्ट डाउन किया है। तो देखो तीन चीज़ें हैं जो शायद मेन रीजंस थे। एक तो पीवाईक्यू का मैंने बहुत ढंग से एनालिसिस किया था, एक तो मुझे लास्ट तक ये फिगर आउट हो गया था कि क्या मुझे पढ़ना है और क्या मुझे छोड़ना है, what to study and what not to study, ये चीज़ें डिस्टिंग्विश करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा हाई वेटेज टॉपिक्स, यार मैं क्या करता था, हमेशा मेरी प्रायोरिटी पे हाई वेटेज टॉपिक्स पे ज़्यादा ध्यान देता था, हाई वेटेज टॉपिक्स और ढंग से प्रिपेयर करता था। इसका मतलब ऐसा नहीं कि लो वेटेज टॉपिक्स जो ऑलरेडी प्रीवियस दस सालों में बहुत ज़्यादा नहीं पूछे गए उनको मैं बिल्कुल इग्नोर कर देता था, उनको भी मैं पढ़ता था, बट मेरा प्रायोरिटीज़ एकदम बिल्कुल सेट रहता था कि मुझे क्या करना है, सबसे पहले हाई वेटेज टॉपिक्स पढ़ना है, फिर मुझे उसमें सबसे ज़्यादा टाइम भी हाई वेटेज पे ही देना है, फिर उसमें अकॉर्डिंग टू वेटेज वाइज मैं अपना टाइम और अपना कॉन्सेंट्रेशन जो है उसके अकॉर्डिंग कम करूँगा। क्योंकि यार देखो हमारा जो ह्यूमन ब्रेन है, हमारा जो ह्यूमन मेमोरी है, ऐसा नहीं है कि वो इनफाइनाइट है या फिर वो मतलब कुछ लिमिटेड चीज़ें ही स्टोर करके रखेगा, बाकी की चीज़ें फालतू की चीज़ें वो फिल्टर आउट कर देगा, ठीक है। तो आपको ये सेट करना है कि आपको कौन सी लिमिटेड चीज़ें आपकी मेमोरी में एकदम टॉप प्रायोरिटी पे एकदम नंबर वन पे रखना है और कौन सी चीज़ें आपको एक हायरार्की, एक ऑर्डर पूरा सेट करना है, कौन सी चीज़ें उसके बाद आएगी किस और उसके बाद फिर अगले स्टेप में क्या आएगा, ठीक है। तो बेसिकली पहले रीज़न पे आते हैं यार पीवाईक्यू एनालिसिस। देखो यार ये चीज़ बहुत सिंपल है, ये आप लोगों को भी करना ही चाहिए। एटलीस्ट जो लोग सिर्फ जो बहुत टॉप स्कोरर्स ही नहीं, सिर्फ जो सिलेक्शन के लिए भी एम कर रहे हैं, मान लो जिसका टारगेट सिर्फ सिक्स हंड्रेड प्लस है या सिक्स ट्वेंटी है, जिनका टारगेट सिर्फ एक कोई सिंपल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है, उनके लिए भी मैं बोलूँगा कि यार पीवाईक्यू एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करो, सिंपल रिवीजन के लिए एटलीस्ट आप क्या कर सकते हो, आपने पूरा थ्योरी पढ़ लिया, आपने पूरे कॉन्सेप्ट्स पढ़ लिए, लेकिन आप जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने जाओ स्टार्ट हमेशा प्रीवियस टेन ईयर्स के क्वेश्चन से ही करो। अब वो NEET के ही क्वेश्चन हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं जेई वगैरह का भी करता था, बट एटलीस्ट आपको प्रीवियस टेन ईयर्स के NEET क्वेश्चंस तो करने ही करने, और वहाँ से आपको एक ढंग का आइडिया लग जाता है कि यार कहाँ से बार बार जो है चीज़ें पूछी जा रही है, ठीक है। तो पीवाईक्यू एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपको हर एक चैप्टर करना चाहिए और डिपेंड करता है कि वो कौन सा सब्जेक्ट है। जैसे फिजिक्स है तो फिजिक्स में भी मान लो कौन से टॉपिक में से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, कहाँ से थ्योरेटिकल क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, ये सब चीज़ें आप जज कर सकते हो सिर्फ पीवाईक्यू एनालिसिस से।
बायो में आप क्या जज कर सकते हो कि यार कौन से ऐसे टॉपिक्स है जो प्योर एनसीईआरटी के बाहर कुछ आता ही नहीं है, एनसीईआरटी की लाइनें उठ के डायरेक्टली आ जाती है, और कौन से ऐसे टॉपिक्स है जहाँ पे थोड़ा बहुत प्रोबेबिलिटी है कि शायद बाहर से आ जाए, या फिर मान लो थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बन जाए, थोड़ा बहुत आएगा तो अंदर से ही बट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, थोड़ा लैंग्वेज चेंज करे, तो ये सब चीज़ों का डिफिकल्टी लेवल का आपको आइडिया लगता है। बहुत सी चीज़ों का आपको एक आइडिया ढंग का लग जाता है अगर आप ढंग से PYQ Analysis करते हो।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हमारे नए इनिशिएटिव टॉपर्स क्लब्स के बारे में बताना चाहता हूँ। ये बेसिकली है क्या कि हम इसमें मैं और मेरे जो AIIMS New Delhi के और भी दोस्त हैं जो खुद टॉपर्स रहे हैं, हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं one to one personal mentorship. ठीक है, तो आप हमारे वेबसाइट को जाके चेकआउट कर सकते हैं। बेसिकली इसमें क्या क्या फीचर्स आपको मिलेंगे, आपको वीकली टाइम टेबल मिलेगा, आपको डेली टाइम टेबल मिलेगा, आपको एक डेडिकेटेड पर्सनल मेंटर मिलेगा AIIMS New Delhi का एमबीबीएस स्टूडेंट, यानी ऑफकोर्स मेरा फ्रेंड ही है वो। और इसके अलावा आपको यार 24/7 चैट सपोर्ट मिलेगा। आप कभी भी व्हाट्सएप करके आपके मेंटर से कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट हो आप कॉल कर सकते हैं उनको, आपको उनका नंबर मिलेगा। आपको एक डेडिकेटेड स्टडी ग्रुप में भी जो है ऐड किया जाएगा, जहां पे आप अपने बाकी और Mentees जो होंगे उनके साथ मिल करके स्टडी कर सकते हैं। ग्रुप भी, ग्रुप साइज भी छोटा रखा जाएगा। इसके अलावा यार आप थोड़ा फीचर्स यहाँ पे देख ही सकते हैं, है ना। कॉमन एक Whatsapp group होगा, Telegram group होगा, और हाँ, हर हफ्ते मैं खुद आकर जो है सबकी काउंसलिंग करूंगा कि क्या क्या आप मेजर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हो, आगे हम और क्या क्या स्टेप्स ले सकते हैं ताकि इंप्रूवमेंट हो। आपके प्रोग्रेस की रिपोर्ट मेंटेन की जाएगी कि यार आप कहाँ पे थे, इसके बाद अब एक हफ्ते बाद कितना प्रोग्रेस हुआ है, उसके बाद मॉक टेस्ट में कितना स्कोर रहा, मॉक टेस्ट में कितना स्कोर इंप्रूव हुआ है, यानी पूरा जो है प्रॉपर तरीके से एक पीयर गाइडेंस की तरह आप इसको समझ सकते हैं। जैसे कि टीचर का एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है, और एक पॉइंट ऑफ व्यू आप ऐसे समझ लीजिए कि एक स्टूडेंट जिसने ऑलरेडी वो एग्जाम क्रैक किया है, ऑलरेडी जो चैलेंजेस आप फेस कर रहे हो वो सब चीज़ें फेस किए हो, वो आपको एज ए बड़े भाई की तरह गाइड कर रहा है। ठीक है, तो आप हमारा वेबसाइट देख सकते हैं यार। तो जैसे कि यहाँ पे आप Mentors लिस्ट वगैरह आपको सब कुछ दिख जाएगा। मैं तो खुद हूँ ही सही, बट मैं आपको ऑफकोर्स हमेशा आपके साथ वन टू वन करने का, तो इस वजह से आपको एक डेडिकेटेड पर्सनल मेंटर भी अलॉट होगा। तो ये देख लो, आप हमारे Mentors के डिटेल्स भी यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, जस्ट यार एक और इन्फॉर्मेशन मैं बता दूं आपको, अगर कोई डाउट हो तो आप नीचे दिए गए नंबर पे भी कॉल करके कोई भी क्वेरी हो ना आप पूछ सकते हो। ठीक है, तो वेबसाइट चेकआउट कर लेना, प्लान्स वगैरह चेकआउट कर लेना।
एक चीज़ और यार, what to study and what not to. देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लास्ट में, लास्ट के जैसे कि अभी बहुत कम टाइम बचा है, तो लास्ट के थ्री टू फोर मंथ्स में आप सब कुछ नहीं पढ़ सकते। ठीक है, जो चीज़ें मैं पूरे दो साल के स्पैन में पढ़ा हूँ वो मैं लास्ट के थ्री फोर ईयर्स में कंटिन्यूअसली वही सेम चीज़ को पूरे फुल पोटेंशियल में रिवाइज नहीं कर सकता। ठीक है, तो मुझे करना क्या पड़ेगा, बेसिकली मुझे पता करना है कि क्या ज़्यादा प्रायोरिटी पे है और क्या कम प्रायोरिटी पे है। ठीक है, what to study और what not to study. तो देखो बेसिकली मैंने एक सिंपल सा स्ट्रेटेजी बना लिया था, मैं तुम्हें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के अकॉर्डिंग डिवाइड करके थोड़ा बता देता हूँ। तो देखो फिजिक्स में, फिजिक्स में सबसे पहले हम आते हैं एनसीईआरटी पे। तो एनसीईआरटी पे देखो दो चीज़ें हैं, एक तो ट्वेल्थ एनसीईआरटी और एक हो गया तुम्हारा इलेवेंथ एनसीईआरटी।
ट्वेल्थ एनसीईआरटी मस्ट है, मस्ट एकदम करना ही है, तुम्हें करना ही पड़ेगा ढंग से एकदम। जैसे बायो की एनसीईआरटी पढ़ते हो, जैसे इनऑर्गेनिक की एनसीईआरटी पढ़ते हो, ट्वेल्थ की एनसीईआरटी मस्ट है। उसमें भी अगर आप मेरे से पूछो कि जितने भी थियोरेटिकल चैप्टर्स हैं, मॉडर्न फिजिक्स हो गया, सेमीकंडक्टर हो गया, ठीक है, फिर मैग्नेटिज्म में भी जो थियोरेटिकल पार्ट है, मैग्नेटिज्म का थियोरेटिकल पार्ट, ईएमआई हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ईएम वेव्स हो गया, ठीक है, ईएम वेव्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ये सब टॉपिक्स, इवन करंट भी। करंट में से हमारे ईयर में 2020 में थियोरेटिकल क्वेश्चन आया था एक ग्राफ को लेके, अगर आपको थोड़ा याद हो, अगर आपने सॉल्व किया हो तो कॉपर कंडक्टिविटी पे एक ग्राफ आ गया था हमारे 2020 के पेपर में, ठीक है। अगर मैं इलेवेंथ फिजिक्स बोलूँ तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बेटर यही है कि आप प्रिपेयर्ड रहो, आप इलेवेंथ एनसीईआरटी भी एक बार पढ़ लो, लेकिन इलेवेंथ एनसीईआरटी अगर आप एक या दो बार भी रीड कर लेते हो और चीज़ों को समझ लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। बट आपको फिजिक्स ट्वेल्थ की एनसीईआरटी बहुत ढंग से करनी है और इसको करने के लिए आपको एडिशनल एफर्ट करने की जरूरत नहीं, क्यों? क्योंकि आप बोर्ड्स में ऑलरेडी करोगे, ट्वेल्थ फिजिक्स एनसीईआरटी आप बोर्ड्स के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे होगे, तो तब तो आपका ये हो ही जाएगा। इसके बाद फिजिक्स के बाद यार हम आते हैं केमिस्ट्री पे, ठीक है। केमिस्ट्री में मैं आपको बता देता हूँ कि यार फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक में आपको क्या क्या करना है, ठीक है। केमिस्ट्री में देखो, फिजिकल में जस्ट लाइक फिजिक्स में ये कहूँगा, और जस्ट लाइक इलेवेंथ फिजिक्स, जैसे ट्वेल्थ फिजिक्स में आपको पूरी एनसीईआरटी ढंग से पढ़नी है, फिजिकल में मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि आपको एक एक लाइन एकदम बायो की तरह आपको एक एक लाइनें पता होनी चाहिए, बट हाँ फिजिकल में जरूर जो थियोरेटिकल चैप्टर्स है वो जरूर आप एकदम बायो की एनसीईआरटी की तरह एकदम लाइन वाइज लाइन वाइज एक एक लाइन से क्वेश्चन बना के एक एक लाइन को याद करके कर सकते हो, ठीक है। फिजिक्स में, फिर सॉरी फिजिकल में थियोरेटिकल चैप्टर्स कौन कौन से होते हैं, थर्मोडायनेमिक्स थोड़ा बहुत कर सकते हो, सॉलिड स्टेट हो गया, केमिकल काइनेटिक्स इतना नहीं है, बट फिर भी जितना जहाँ जहाँ पे भी थियोरेटिकल चीज़ें पॉसिबल हो, मान लो तुम्हारा और कोई भी चैप्टर है अगर, तो वहाँ पे भी अगर थोड़े बहुत थ्योरी की चीज़ें मिल जाती है तो वो आप ढंग से कर सकते हो। अब हम आते हैं किस पे, इनऑर्गेनिक पे। तो इनऑर्गेनिक तो देखो आपको पूरा बायो की तरह पूरा एनसीईआरटी आपको ढंग से पढ़ना ही पढ़ना है, यानी कि आपको फुल एनसीईआरटी पढ़नी है। पर्टिकुलरली अगर आप मुझसे पूछो कि कहाँ कहाँ पे एनसीईआरटी अगर मैं इतना ढंग से नहीं पढ़ा हूँ तो चल जाएगा, तो देखो ब्लॉक्स का आपको पूरा करना ही है। ब्लॉक्स में मैं कहूँगा कंप्लीट एनसीईआरटी मस्ट है, ब्लॉक्स में आप एनसीईआरटी छोड़ ही नहीं सकते। बट अब बाकी में अगर आपके शॉर्ट नोट्स अच्छे हैं, अगर आपके टीचर ने बहुत ढंग से आपको पढ़ा रखा है, तो फिर जैसे कि पीरियोडिक टेबल में अगर आपने मान लो नहीं किया, बट आपके शॉर्ट नोट्स अच्छे, आपके टीचर ने ढंग से करा रखा है, कोई दिक्कत नहीं। पीरियोडिक टेबल का अगर आप गलती से छोड़ के भी चले आते हो एनसीईआरटी तो दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन हाँ, ब्लॉक्स करना है, केमिकल बॉन्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो केमिकल बॉन्डिंग की भी पूरी एनसीईआरटी आपको आनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा और भी टॉपिक जैसे मेटलर्जी, प्योर एनसीईआरटी, प्योर एनसीईआरटी के अलावा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं, कोई मॉड्यूल कुछ भी टॉपिक करने की ज़रूरत नहीं कहीं से। मेटलर्जी हो गया, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स हो गए, इतने सारे थ्योरेटिकल चीज़ें बनती है उसमें, ठीक है। तो थ्योरेटिकल थ्योरेटिकल जितने भी पार्ट्स है वो सब आपको एनसीईआरटी से करना है। तो देखो ऑर्गेनिक में क्या है, ऑर्गेनिक में आपको मैं थियोरेटिकल चैप्टर्स की लिस्ट दे देता हूँ, ये आपको मस्ट एनसीईआरटी से करना है, बाकी आपकी मर्जी, अगर आप करना चाहते हो एनसीईआरटी से कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लगता है कि नहीं यार एनसीईआरटी से, ऑफकोर्स ये समझ में भी आता है क्योंकि ऑर्गेनिक ऐसा टॉपिक है जो किसी टीचर का पढ़ाया हुआ ही ढंग से समझ आता है। आप एनसीईआरटी बेस्ड या फुल एनसीईआरटी ओरिएंटेड इतना ज़्यादा नहीं कर सकते, ठीक है। तो ऑर्गेनिक में कुछ थ्योरेटिकल चैप्टर है, वहाँ पे टीचर का इतना पॉइंट नहीं आएगा, बट हाँ वहाँ पे आप एनसीईआरटी को किस तरीके से पढ़ते हो, बायो की तरह अगर आपने एक एक लाइन को ढंग से पढ़ रखा है तो ही आपका जो है क्वेश्चंस ढंग से सॉल्व हो पाएंगे, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, देखो पहला है इलेवेंथ में क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस, ये आप ज़रूर कर लेना। क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एनालिसिस जिसमें वो सब मेथड्स आते हैं, जेल्डाल मेथड आता है, दुमाज मेथड आता है, तो एस्टिमेशन के मेथड्स वगैरह आ गए, फिर अलग अलग तरीके से हम परसेंटेज डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें सारे qualitative quantitative analysis of element बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और भी हैं, जैसे कि ट्वेल्थ में अगर आप बोलोगे तो लास्ट के जो तीन चैप्टर्स है, chemistry in everyday life, biomolecule और पॉलीमर्स, ठीक है, बायोमोलिक्यूल और पॉलीमर, तो ये जो चैप्टर्स हैं ये सब थ्योरेटिकल हैं और ये इसमें से पक्का क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। इसमें से ऐसा नहीं है कि आप इसको छोड़ सकते हो। इसके अलावा मान लो एनवायरमेंटल हो गया, जैसे एनवायरमेंटल को कुछ लोग इनऑर्गेनिक में भी काउंट करते हैं, ऑर्गेनिक में करते हैं, तो वो थोड़ा कन्फ्यूजन है, बट अगर आप ऑर्गेनिक में काउंट कर रहे हो तो एनवायरमेंटल केमिस्ट्री भी एक ऐसा थ्योरेटिकल चैप्टर है जो आपको करना ही करना है एनसीईआरटी से। तो इन सब्जेक्ट्स की एनसीईआरटी आपको करनी पड़ेगी। और ऐसे नहीं करना है कि भाई एनसीईआरटी पढ़ लिया हो गया, नहीं, बिल्कुल नहीं। एक एक लाइन और एक एक लाइन पे बेस्ड क्वेश्चंस, कोई भी क्वेश्चन वाली बुक आप उठा लो जो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन बुक हो और उसको सॉल्व कर लो, या फिर अगर आपका ढंग का मॉड्यूल भी है तो आप वो भी कर सकते हो। बट इनकी एनसीईआरटी आपको, जैसे आप बायो को एक एक लाइन करते हो ना स्टेटमेंट वाइज, और एक एक स्टेटमेंट एक एक लाइन एक एक पॉइंट से क्वेश्चन बनाने की कोशिश करते हो, वैसे ही आपको ऑर्गेनिक में भी करना है। इन चैप्टर्स के लिए एटलीस्ट तो करना ही करना है। बाकी आपको पता है आपको क्या करना होता है, name reactions and their mechanisms. इसके अलावा इंट्रो वाले जितने भी चैप्टर्स हैं ना वो भी अच्छा है, जैसे कि I U P S C, I U P S C और जो स्टार्टिंग वाले हैं जिसमें number of sigma bond, number of pi bond, तो जो इंट्रो वाला पार्ट है उसमें से आप दो से तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। फिर आइसोमेरिज्म, इसमें से आप दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो देखो I U P S C, isomerism और ये थ्योरेटिकल चैप्टर्स, ये मिला के आपका आधा ऑर्गेनिक हो जाता है, यानी कि सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस तो यहीं से हो गए। इसमें अगर आप नेम रिएक्शंस मिला दो तो टोटल टेन टू इलेवन क्वेश्चंस हो गए, यानी जो around forty to fifty percent of syllabus है उसमें से ही out of fifteen, eleven to twelve out of fifteen questions आ रहे हैं। नहीं समझ गए? ऑर्गेनिक में अगर आप इतना भी कर लेते हो ना तो आपके ग्यारह बारह क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। क्या क्या? नेम रिएक्शंस और उसके पूरे मैकेनिज्म वगैरह, ठीक है। इसके अलावा और क्या आईयूपीएसी करना है, आइसोमेरिज्म करना है और जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स मैंने बोले। बायो में यार what to study what not to, तो बेसिकली मैं बोलूँगा कि एनसीईआरटी तो देखो करनी ही करनी है, और एनसीईआरटी से ही अब क्वेश्चंस आ रहे हैं। अगर आप थोड़ा पेपर एनालिसिस करोगे नाइनटीन तक, ट्वेंटी नाइनटीन तक तो मैं फिर भी कहूँगा थोड़ा बहुत एक आध बाहर फिर से आ जाता था, बट ट्वेंटी में फुल एनसीईआरटी से, ट्वेंटी वन में फुल एनसीईआरटी से, ट्वेंटी टू में फुल एनसीईआरटी से। तो बेसिकली देखो लास्ट प्रीवियस तीन साल का ट्रेंड है, प्योर पूरा जो पेपर है वो पूरा कहाँ से आ रहा है आपका एनसीईआरटी से आ रहा है।
तो अभी भी most probably kind of hundred percent N C E R T से ही आएगा। एन सी ई आर टी आप पढ़ो, अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो उस चीज़ के लिए आप आपके टीचर की हेल्प ले लो, या फिर अगर आप कोई बुक रेफरेंस बुक देखना चाहते हो देख सकते हो, बट वो सिर्फ तभी है जब आपको एन सी ई आर टी से समझ नहीं आ रहा या एन सी ई आर टी याद नहीं हो रही या फिर कोई पॉइंट में बहुत ज़्यादा डाउट है, ठीक है। बाकी आपको पूरा एन सी ई आर टी करना है और एन सी ई आर टी बेस्ड कोई क्वेश्चन बुक करना है। तो ये फिगर आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो हम लोग क्या कर रहे होते हैं ना, अपने रिसोर्सेज को, अपने माइंड को इधर उधर लगा रहे होते हैं। मान लो कि मैंने कहीं पे क्या कर दिया कि मेरे को जहाँ पे मॉड्यूल पढ़ना था वहाँ पे मैंने पढ़ा नहीं, मेरे को जहाँ पे एन सी ई आर टी पढ़ना था वहाँ पे मैंने मॉड्यूल पढ़ लिया, जहाँ पे मॉड्यूल पढ़ना था वहाँ पे मैंने एन सी ई आर टी पढ़ लिया, ठीक है। मान लो जो थियोरेटिकल चैप्टर्स मैं तुम्हें बताए उनका तुम मॉड्यूल पढ़ रहे हो, और मान लो मैंने नेम रिएक्शंस वगैरह उसके लिए तुम पूरी एन सी ई आर टी पढ़ रहे हो, तो ऑफकोर्स वो चीज़ें जो है वो रिसोर्सेज आप जो है गलत जगह यूटिलाइज करो। तो आपको बेसिकली ये पता होना चाहिए कहाँ पे आपको एन सी ई आर टी पढ़ना है, कहाँ पे आपको कुछ और चीज़ पढ़ना है, कहाँ पे आपको थोड़ा डेप्थ में जाके पढ़ना है, और कहाँ पे आप सुपरफिशियली भी अगर आप रीड करके निकल जाते हो तो वो चीज़ें हो जाएगी। तो इस सब चीज़ों के लिए आप टीचर से भी हेल्प ले सकते हो, टीचर्स भी काफ़ी हद तक गाइड कर देते हैं, और बाकी मैं तो ऐसे वीडियोस बनाता ही रहूँगा। चलो यार, तो ये हो गया हमारा what to study what not to study. इसके अलावा यार मैं आपको कुछ हाई वेटेज टॉपिक्स बता देता हूँ। अगर आप मेरे से फिजिक्स के लिए पूछोगे तो मैं फिजिक्स के लिए कहूँगा सबसे पहले आप ट्वेल्थ के हाई वेटेज टॉपिक पे आओ। ट्वेल्थ के हाई वेटेज टॉपिक कौन सा होता है यार? मॉडर्न, ठीक है। मॉडर्न से ही अराउंड सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस के आसपास आ सकते हैं। मॉडर्न प्लस सेमीकंडक्टर ले लो। ये जो चैप्टर्स है ना ये काफ़ी ईजी हैं कंपेरेटिवली, अगर आप देखोगे इलेक्ट्रोस्टैट के या बाकी के तो काफ़ी ईजी हैं, बट हाई वेटेज है, यानी कि आप ईजी काम करके आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। मॉडर्न सेमीकंडक्टर, फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी। हर साल करंट इलेक्ट्रिसिटी ऑल्दो बाकी इलेक्ट्रोस्टैट से छोटा है, बट फिर भी हर साल करंट इलेक्ट्रिसिटी से ऑलमोस्ट दो से तीन क्वेश्चन पक्का आ ही रहे हैं, और आने भी चाहिए आगे भी दो से तीन क्वेश्चन पक्का आ ही रहे हैं। और वो इजी टॉपिक्स पे होते हैं, वो बहुत प्रेडिक्टेबल क्वेश्चन होते हैं, ऑलमोस्ट फिक्स्ड पैटर्न वाले क्वेश्चन होते हैं कि यार ये वाला जो क्वेश्चन है यही टाइप का क्वेश्चन काइंड ऑफ आएगा। इसके अलावा क्या ट्वेल्थ में अगर आप मेरे से पूछोगे तो बाकी मैग्नेटिज्म का भी वेटेज काफ़ी हाई है, ऑप्टिक्स का आपको पता है वेटेज काफ़ी हाई है, ऑप्टिक्स में रे और वेव दोनों है, बट ये थोड़े टफ है, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स कंपेरेटिवली अगर आप मेरे को मॉडर्न वगैरह से कंपेयर कराओगे तो थोड़े टफ है, बट वेटेज भी हाई है, तो आप ये भी कर सकते हो। और इलेक्ट्रोस्टैट वगैरह मैं कहूँगा टफ तो बहुत है, बट क्वेश्चन इतने ज़्यादा नहीं आते, एक या दो ही क्वेश्चन आते हैं इलेक्ट्रोस्टैट में से, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैट हो गया और बाकी चीज़ें हो गई। चलो अब हम आते हैं यार केमिस्ट्री में। तो देखो केमिस्ट्री में फिजिकल का मैं नहीं बता रहा because physical में वेटेज ऑलमोस्ट इक्वल है यार। देखो अगर आप फिजिकल का ढंग से एनालिसिस करते हो ना तो आपको पता लगेगा कि एक चैप्टर में से एक दो एक दो करके ही क्वेश्चन आते हैं। ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जहाँ से बहुत ज़्यादा वेटेज है और ऐसा कोई भी चैप्टर नहीं है जहाँ से बिल्कुल ही एकदम क्वेश्चन ही नहीं आते, ठीक है। बट कुछ ऐसे छोटे मोटे चैप्टर जैसे रेडॉक्स वगैरह हैं, बहुत सिंपल है, बहुत छोटे चैप्टर, लेकिन पक्का एक से दो क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन इन जनरल फिजिकल में ऐसा कुछ है नहीं कि इवन वेटेज है, तो फिजिकल में आपको सारे टॉपिक्स को काइंड ऑफ इवनली ही प्रिपेयर करना पड़ेगा, ठीक है।
मतलब कोई एक चैप्टर।
इनऑर्गेनिक में हमेशा की तरह केमिकल बॉन्डिंग, ठीक है। केमिकल बॉन्डिंग में देखो आप जो इनऑर्गेनिक के 15 क्वेश्चंस आते हैं ना, 15 क्वेश्चंस आउट ऑफ मान लो 45, अभी तो 50 हो गया है, बट फिर भी मान लो जो 15 क्वेश्चंस होंगे इनऑर्गेनिक में, तो केमिकल बॉन्डिंग उसमें से ही 4-5 क्वेश्चन उसमें से ही आ जाएंगे, ठीक है। तो केमिकल बॉन्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, केमिकल बॉन्डिंग आपको सबसे पहले पढ़ना चाहिए। मान लो आप रिवाइज कर रहे हो, इनऑर्गेनिक रिवाइज करने गए, सबसे पहले हाई वेटेज टॉपिक पढ़ो और वो है केमिकल बॉन्डिंग, ठीक है। केमिकल बॉन्डिंग कर लिया, इसके बाद आप आ जाओ इलेवेंथ के ही चैप्टर से शुरू करो, पहले एस ब्लॉक वगैरह करो और फिर पूरा ब्लॉक कर डालो, ठीक है। इसके बाद आ जाओ पी डी एफ, यानी पूरा ब्लॉक केमिस्ट्री आपको उसके बाद कर डालना है, क्योंकि ब्लॉक केमिस्ट्री का भी काफ़ी हाई वेटेज है। इनफैक्ट केमिकल बॉन्डिंग के बाद अगर वेटेज देखोगे तो ब्लॉक का अगर कंबाइंड है फिर तो केमिकल बॉन्डिंग से ज़्यादा हो जाएगा, but individual of course chemical bonding से कम है, बट कंबाइंड ब्लॉक का वेटेज केमिकल बॉन्डिंग से भी ज़्यादा है। कंबाइंड मतलब S P D and F सब मिला के, ठीक है, S P D and F मिला के, तो ये आप उसके बाद ब्लॉक्स कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप कोऑर्डिनेशन कर लेना, तो यार उसके बाद हम पीरियोडिक टेबल पे आ जाएंगे। तो बेसिकली देखो पीरियोडिक टेबल पे आप क्या कर सकते हो, पीरियोडिक टेबल काफ़ी इजी है, बट उसमें से भी एक दो क्वेश्चन आ रहे हैं, तो पीरियोडिक टेबल आप कर सकते हो। और उसके बाद फाइनली जो भी बचता है मेटलर्जी हो गया एंड ऑल जो भी है। तो यार इसके बाद हम आते हैं ऑर्गेनिक में। तो देखो ऑर्गेनिक का तो बेसिक मैंने तुम्हें बता ही दिया, बेसिकली हमें वही थियोरेटिकल चैप्टर्स करने हैं, स्टार्टिंग इंट्रो वाला पार्ट करना है, यानी आई यू पी ए सी हो गया, आइसोमेरिज्म हो गया, सब बेसिक चीज़ें करने के बाद आप रिएक्शंस पे मूव ऑन कर जाओ। रिएक्शंस में जितने भी चैप्टर्स हैं वो सब आप कर सकते हो, लेकिन उसमें भी आपको स्पेशल एम्फोसिस किस पे करना है, नेम रिएक्शंस पे, ठीक है। ऑर्गेनिक हो गया, बायो का देखो हमें पता ही है पूरी एनसीईआरटी करनी है, तो बायो भी हो गया, ठीक है। तो बेसिकली मैंने तुम्हें यार मेन रीजंस बता दिए हैं, आपको क्या क्या करना है, किस पे ध्यान देना है। पीवाईक्यू एनालाइज करो, मेन टॉपिक्स को आइडेंटिफाई करो, जो टॉपिक्स ज़्यादा वेटेज में है, जो टॉपिक्स में से बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करो और उन्हीं टॉपिक्स को ढंग से रिवाइज करके जाओ, उन्हीं टॉपिक्स को ढंग से पढ़ के जाओ। मेन मेन चीज़ें करके जाओगे तो आराम से आप 600 प्लस स्कोर कर सकते हो। अपने माइंड में हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना कि यार आपके पास अनलिमिटेड टाइम नहीं है, जितना कम टाइम बचा है आपको उसके अकॉर्डिंग सोचना है। और मैंने भी यही किया था, तो आप समझ जाओ कि अगर टॉपर भी यही कर रहा है, टॉपर भी सारी चीज़ें नहीं पढ़ रहा है, लास्ट के टाइम पे आइडेंटिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, ये चीज़ें कर लो। डेफिनेटली मैं गारंटी देता हूँ कि यार आपका एक बहुत अच्छा स्कोर आएगा और आप आपके ड्रीम कॉलेज में पहुँच रहे होंगे। तो यार मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।